तो मैंने फिर से बनाया है indian bike driving 3D game के अंदर एक न्यू मिशन जो कि अगेन हमें काफी बड़ा एंड इस बार काफी ज्यादा मुश्किल देखने को मिलता है। एंड मेरा तुम सभी को ये चैलेंज है कि इस मिशन को कंप्लीट करते हुए एक वीडियो जरूर बनाना। अगर तुम लोग इस मिशन को कंप्लीट करते हुए वीडियो बनाते हो, वो भी बिना चीटिंग करे हुए, देन मैं तुम्हारे वीडियो कमेंट सेक्शन में या फिर अपने चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में तुम्हें शाउट आउट जरूर दूंगा। बट एनीवे, बट आखिर मैं ये करने की बात क्यों कर रहा हूँ, चलो इसकी बात करते हैं। क्योंकि ये मिशन काफी ज्यादा मुश्किल देखने को मिलता है एंड मुझे नहीं लगता है कि तुम लोग इस मिशन को इजीली क्रॉस कर सकते हो, क्योंकि इस मिशन के अंदर तुम लोगों को टफ टफ ऑब्स्टिकल तो देखने को मिल ही रहे हैं जिनको क्रॉस करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। उसी के साथ साथ कुछ ऐसी चीजें भी ऐड करी गई हैं जो कि जानबूझ के तुम्हारे फोन को हल्का फुल्का लैग कराएंगी। एंड डोंट वरी, वो जस्ट कुछ ही देर के लिए होने वाला है। आई मीन जब तक कि वो ऑब्स्टिकल चलेगा दैट्स इट. जैसे उस पार्ट को तुम लोग क्रॉस कर देते हो वैसे सब नॉर्मल हो जाएगा। एंड ऐसा दो तीन बार तुम लोगों को देखने को मिलने वाला है, इसीलिए बोल रहा हूँ ये मिशन काफी ज्यादा मुश्किल है। एंड आज के इस वीडियो के अंदर मैं तुम लोगों को इसे क्रॉस करके दिखाने वाला हूँ। तो चलो बिना ज्यादा टाइम वेस्ट करे सीधा ही इसको क्रॉस करते हैं। तो, तो यो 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 गाइस, मैंने इस मिशन को अपने गेम के अंदर इंस्टॉल कर लिया है एंड इसकी लिंक एज ऑलवेज हम लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के ही देखने को मिल जा रही है। एनीवे, मैं जैसे ही अपने घर के बाहर आया, तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो हम लोगों को कितना बड़ा मिशन अपने घर के ठीक बाहर देखने को मिल जा रहा है। हालांकि दूर से काफी इजी देखने को लग रहा है, बट प्ले करके देखो। तो मैंने यहाँ पे ट्रिपल सेवन डायल करके एक बाइक स्पॉन करवा ली है एंड चलो चलते हैं। सबसे पहले हम लोगों को एक रैंप देखने को मिल जा रहा है, आई मीन एक नहीं दो देखने को मिल जा रहे हैं। एंड उसी के ठीक बाद एक ट्री से बना हुआ ब्रिज देखने को मिल जा रहा है, जो कि वही है जहाँ पे तुम्हारा फोन लैग करेगा। एंड सोचो ये मैंने स्टार्टिंग में ही डाल दिया, तो सोचो आगे का मिशन कितना ज्यादा टफ होने वाला है। एंड तुम लोग देख सकते हो मैं दो तीन बार से ट्राई कर रहा हूँ एंड मैं गिर भी रहा हूँ। हालांकि ये तो एक्सपेक्टेड नहीं था क्योंकि ये तो जस्ट स्टार्टिंग है एंड ये तो ईजी है। एंड जब मैं इजी पार्ट नहीं क्रॉस कर पा रहा हूँ तो आगे का क्या ही बोलूँ। एनीवे, तो काफी देर तक ट्राई करने के बाद एंड मैं सच बताऊं मैंने यहाँ पे एटलीस्ट अपने तीन से दो मिनट तो वेस्ट कर ही करे हैं, तो इसलिए मैं कुछ कुछ पार्ट स्किप करता जा रहा हूँ। एंड बाय द वे तुम में से कोई अगर इस मिशन को क्रॉस करते हुए वीडियो बना रहा है तो प्लीज स्किप या कट मत करना वीडियो। एनीवे, मुझे तो तुम लोगों को ये मिशन देना है एंड समझाना भी है, इसलिए मैं तो काफी छोटे में वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो मुझे क्रॉस करने में थर्टी मिनट लगे। I am not kidding. Anyway, तो काफी ज्यादा ट्राई करने के बाद फाइनली मैं आ चुका हूँ इन ट्रीज से बने हुए ब्रिज पे। एंड सही में भाई यहीं पे आते आते मेरी पेशेंस लेवल काफी ज्यादा डाउन हो चुकी है। बट एनीवे, एंड यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो हल्का फुल्का लैग देखने को मिल रहा है। हालांकि मैं तो बीच में लैंड कर रहा हूँ, अगर स्टार्टिंग से आता चलते हुए तो फिर और भी ज्यादा परेशानी हम लोगों को देखने को मिलती। एंड साइड साइड में पेड़ है तो वहां जाके तुम लोग फंस भी सकते हो, जिससे फिर तुम लोगों को फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा। आई मीन अगर चेक पॉइंट टच कर लिया तो फिर वापस चेक पॉइंट से स्टार्ट करना पड़ेगा। बट एनीवे सामने से हमने चेक पॉइंट ले लिया एंड अब यहीं से मिशन खतरनाक होना स्टार्ट होता है। तुम लोग देख सकते हो यहाँ पे रेड कंटेनर से एक रास्ता बनाया गया है एंड द प्रॉब्लम इज ये रेड कंटेनर मूव होते हैं। अब ये कुछ तीन चार सेकंड के लिए एक रास्ता बनेगा एंड फिर वो वापस रोटेट होकर पूरा रास्ता डिसेंबल हो जाएगा। एंड हम लोगों को धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके इस रास्ते को क्रॉस करना है। तो मैं फास्ट फॉरवर्ड करके तुम लोगों को दिखाता हूँ मैं कैसे निकलता हूँ यहाँ से। एंड मैं मज़ाक नहीं कर रहा हूँ भाई, यही सबसे ज़्यादा मुश्किल पार्ट होने वाला है। इवन ये तो स्टार्टिंग का है, जो एंडिंग वाला है, उसको क्रॉस करने में तो तुम लोगों को आराम से दस से बीस मिनट लग सकते हैं सिर्फ़ वहीं पे। नहीं, दस बीस मिनट नहीं लगेंगे, लेकिन पाँच से दस मिनट तो आराम से लगेंगे। तो एनीवे मैं काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करते हुए यहाँ से आगे निकला हूँ। एंड सही में है भी एंड नहीं भी, क्योंकि एटलीस्ट ये स्ट्रेट था। स्ट्रेट इन द सेंस की हम लोगों को <clears throat> अपनी बाइक को कहीं ऊँचे चढ़ाना नहीं था या फिर नीचे की ओर नहीं लेके जाना था। एटलीस्ट एक लेवल पे था। हालाँकि ये रोटेट कर रहा है बट स्टिल तो हम लोग यहाँ से आगे जा चुके हैं। तो ये क्रॉस करते ही हम लोगों को फिर से चेक पॉइंट देखने को मिल गया एंड यहाँ पे रैम्प भी है। तो ओके तो हम रैम्प से ऊपर आ चुके हैं एंड थोड़ा आराम से आना, नहीं तो तुम लोग फिर से आगे जाके गिर सकते हो। तो मैंने काफ़ी आराम से यहाँ से अपनी बाइक को जंप करा के दूसरे रैम्प पे ले आया हूँ। एंड यहाँ पे अगेन हम लोग कंटेनर देखने को मिलता है। अच्छी बात यह है कि ये मूव नहीं हो रहा है तो हम लोग यहाँ से काफ़ी आराम से निकल सकते हैं। एंड ये आई गेस स्काई ब्लू या सैन कलर का कंटेनर देखने को मिल जा रहा है। एंड एंड हम लोगों ने इसे भी क्रॉस कर लिया है काफ़ी इजीली एंड ब्रो ये क्या है? तो यहाँ से तुम लोगों को कुछ इस तरीके से जंप करा के निकालना है। एंड शायद आगे एक और रेड कंटेनर वाला पार्ट आने वाला है जो कि मुझे नहीं पसंद। ओ भाई आया, मैं गिर गया। एनीवे फिर से ट्राई करते हैं। तो हम लोग फिर से यहाँ पे आ चुके हैं। एंड चलो फटाफट से मैं इस बार बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करे इससे काफ़ी काफ़ी जल्दी जल्दी निकलने वाला हूँ। एंड ये भी ज़्यादा टफ नहीं है क्योंकि एटलीस्ट ये सब एक लेवल पे है। आई मीन टू से वही कि ऊपर या नीचे नहीं जाना है, हम लोगों को बस एक ही लेवल पे चलाना है। हालाँकि ये रोटेट करा बट इट्स ओके थोड़े बहुत टाइमिंग मैनेज करके हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं। एंड मैं निकल भी गया। यहाँ पे मैंने चेक पॉइंट टच किया एंड अब हम लोग को इस रैंप से ऊपर जाना है। एंड ये रैंप थोड़ा ज़्यादा बड़ा है बट कोई दिक्कत नहीं, हम लोग यहाँ से ज़्यादा तेज जंप नहीं कराएँगे, नहीं तो आगे निकल जाएँगे। एंड मैं निकल गया। कोई बात नहीं अच्छा है हमने चेक पॉइंट टच करा हुआ था रिसेंट वाला, इसलिए जैसे ही मैंने वापस से स्लो मोशन वाले बटन पे क्लिक किया, मैं वापस से अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे चला गया। Starting point in the sense यही रिसेंट वाला। तो हमने फिर से यहाँ पे अपनी बाइक को चढ़ा लिया है एंड हम लोग आ चुके हैं दूसरे रैंप पे। ओके तो इस बार मैं रिस्क नहीं लेने वाला, पिछली बार तो मैं कूद गया था, इसलिए इस बार हम यहाँ से काफ़ी आराम से निकालते हैं। एंड ब्रो कितनी लंबी जंप लग गई। एनीवे मैं यहाँ से निकल चुका हूँ एंड एक और चेक पॉइंट आया एंड उससे हम लोग निकल गए। एंड ब्रो ये काफ़ी टफ हो सकता है तुम लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी कंफ्यूजिंग प्रोपेलर्स लगे हुए हैं। इनकी डिस्टेंस पास में तो कम है तो वहाँ तुम लोग रह सकते हो, बट अगर थोड़ी दूर चले गए तो तुम लोगों की बाइक प्रोपेलर्स के बीच के डिस्टेंस में फंस सकती है एंड नीचे भी गिर सकते हो। बट मैं तो काफ़ी आराम से निकल गया एंड अब आने वाली है लैग होने वाली जगह, जो कि इंटेंशनली इस तरह बनाई गई है कि इससे तुम लोगों को निकलने में प्रॉब्लम हो, क्योंकि ऑब्स्टिकल ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा है तो वो तो तुम लोग फेस करके आगे आ ही गए हो। बट यहाँ पे स्ट्रेट रोड है लाइक लिटरली तुम लोगों को बस सीधे जाना है राइट में मुड़ना है, बस, है ना? कितना सिंपल है बट नहीं, यहाँ पे कोई ऑब्स्टिकल नहीं है बट स्टिल ये भी काफी ज्यादा हार्ड है क्रॉस करना, क्योंकि यहाँ पे तुम लोगों को कंट्रोल ही नहीं मिलेगा। आई I mean mean, मिलेगा बट वही हार्ड है। तो मैं तो यहाँ से निकल चुका हूँ ब्रो काफी मुश्किल से, ज्यादा फंसे बिना। एंड अब आती है एक पतली सी रोड जहाँ पे तुम लोगों को आगे चलते रहना है। एंड मैं आ चुका हूँ एंड देख सकते हो अब बिल्कुल लैग नहीं हो रहा, सब स्मूथ हो गया। तो अब तुम लोगों को समझ में आ रहा होगा कि क्यों मैंने बोला था कि ये मिशन काफी ज्यादा मुश्किल है। एनीवे हमने फिर से चेक पॉइंट लेके ये ब्लू कंटेनर से फिर से आगे बढ़ चुके हैं। एंड आगे आगे आने वाला है व्हाइट कंटेनर। तो व्हाइट कंटेनर की यूनिक बात यह है कि ये एक ट्रायंगल सरफेस की शेप में हम लोगों को देखने को मिलता है। एंड तुम लोगों को उसी पे ड्राइव करना है, तुम लोग आराम से फिसल के नीचे गिर सकते हो, बट यही तो ट्विस्ट है। एंड बीच बीच में प्रोपेलर्स भी देखने को मिलेंगे जो तुम लोगों को इंटरप्ट करेंगे, तो तुम लोगों को बच बच के निकलना है, जैसे कि मैं यहाँ पे निकल रहा हूँ। एंड आगे चल के तो हम लोगों को चढ़ाना भी है भाई ऊपर, तो ये डबल मुश्किल हो जाता है। बट स्टिल मैं यहाँ से काफी आराम से निकल चुका हूँ क्योंकि मैंने ही बनाया है, तो मैंने काफी बार प्रैक्टिस कर ली इसी बहाने। बट फर्स्ट टाइम में तुम लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है। एनीवे हम लोग इससे भी आगे आ चुके हैं। एंड ब्रो यहाँ पे रेड वाला वॉल देखने को मिल जा रही है, हम लोग यहाँ पे चढ़ के आ चुके हैं। एंड यहाँ पे एक बहुत ही पतली सी रोड है जिससे तुम लोगों को निकलना पड़ेगा। एंड यहाँ पे तुम लोग फिसल सकते हो, इसलिए मैं तीन चार बार ट्राई कर रहा हूँ क्योंकि मैं दो बार तो गिर ही चुका हूँ भाई। एनीवे तो मैंने इसे काफी बार ट्राई करने के बाद फाइनली क्रॉस कर लिया है। एंड मैं ब्लू वाले कंटेनर्स पे आ चुका हूँ। एंड ये कंटेनर्स हम लोगों को काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग देखने को मिलते हैं। हालांकि ये इजी है बट इस पे ड्राइव करने में तुम लोगों को मजा आने वाला है, क्योंकि जैसे तुम लोग स्पीड हाई करोगे तुम लोगों को रोकना पड़ जाएगा। एंड जैसे ही रोकोगे फिर तुम लोगों का टाइम वेस्ट होगा, इसलिए तुम बढ़ाओगे भी। तो हाँ ऐसे ही ये काफी ज्यादा इमोशंस ट्रिगर करने वाली जगह है क्योंकि इजी है but at the same time मुश्किल भी है। एनीवे तो ये काफी ज्यादा टाइम वेस्ट करता है फिलहाल तो, तो मैं यहाँ पे स्किप नहीं तो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि मैंने इसे काफी आराम से क्रॉस कर लिया था, क्योंकि ऐसी जगह पे मुझे ड्राइव करने में बहुत ज्यादा मजा आता है। तो हम लोग यहाँ से आगे निकल चुके हैं। एंड अब आती है ये जगह जहाँ पे हम लोगों को एक से दूसरे पे जंप करना है। एंड ये भी कंफ्यूजिंग है क्योंकि तुम लोगों को लग सकता है कि भाई हम शॉर्टकट ले लेंगे एंड वही तुम्हारी गलती होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर शॉर्टकट लेने पे भी तुम लोग फंसोगे एंड तुम लोग कंफ्यूज भी होगे कि भाई जाना कहाँ पर है। तो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो मैं काफी तेज तेज एक से दूसरे पे गिरते जा रहा हूँ, गिरते जा रहा हूँ, गिरते जा रहा हूँ। एंड मैं तो एक ही बार में तुम लोगों को दिखा देता हूँ रास्ता सही क्या है। एंड ऐसे ही तुम लोग आ जाओगे लास्ट वाले पे। एंड लास्ट वाले के पीछे मत चले जाना, नहीं तो भाई नीचे गिर जाओगे। तुम लोगों को यहाँ पे चेक पॉइंट एक बार टच कर देना है एंड फिर थोड़ी सांस लेनी है कि अब एटलीस्ट तुम लोग गिर विर भी गए तो वापस से यहीं पे आ जाओगे, हालांकि मर मत जाना बस, तो कोई दिक्कत नहीं। अब आता है सबसे ज्यादा मुश्किल पार्ट भाई इस मिशन का, जो कि ये रेड कंटेनर से बने हुए नीचे की ओर जाता हुआ ये रास्ता। एंड सही में यहाँ पे तो मेरा भी दिमाग खराब हुआ है, हालांकि मैं इसे एक बार क्रॉस कर चुका हूँ एंड सेकंड टाइम में करते हुए तो मेरा दिमाग खराब हो गया, क्योंकि यहाँ पे तुम लोगों को इतना सारा पेशेंस रखना है, प्लस तुम लोगों को इतनी जगह बैलेंस करना है जहाँ पे तुम लोग इरिटेट होने वाले हो बहुत ही ज्यादा। एंड इसीलिए मैंने यहाँ पे तुम लोगों को चैलेंज दे दिया कि भाई इसे क्रॉस करते हुए वीडियो बना दो, मैं तुम लोगों को अपने यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में शाउट आउट दे दूंगा। बस हाँ शर्त यही है कि वीडियो कट what मत करना, एज it is he post कर देना। एंड ऑब्वियसली एडिट वेडिट कर सकते हो तुम लोग अपने हिसाब से, बस कट मत करना, क्योंकि भाई क्या पता कोई जेट पैक से जाके बीच रास्ते में ही चेक पॉइंट टच कर दे कहते ब्रो हो गया। नहीं, तुम लोग देख सकते हो मैं कितना ज्यादा इरिटेट हो रहा हूँ ये क्रॉस करते हुए। एंड मैं सही बता रहा हूँ, मैं ऑलमोस्ट पांच से दस बार गिरा हूँ एंड मैंने बहुत पेशेंस से खेला। तब मैं हर दो तीन बॉक्स को एक साथ क्रॉस करता हूँ और फिर रुक जाता हूँ एंड यही करते हुए मैं गिर जाता हूँ। तो देखो काफी ज्यादा टाइम बर्बाद होने के बाद, बहुत ज्यादा टाइम होने के बाद मैंने लास्ट वाले चेक पॉइंट को टच कर लिया एंड इसीलिए मैंने इस पूरे जगह में सिर्फ़ दो ही चेक पॉइंट लगाए एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट तो क्रॉस कर लो, उसके बाद तो ईजी है। तो मैंने ये वाले चेक पॉइंट पे जैसे पहुँचा, हम लोग फिर से गिर जाएँगे वैसे अभी बट स्टिल एटलीस्ट अब हम लोगों को रास्ता दिख रहा है कि कहाँ पे ये मिशन एंड होने वाला है। एंड जैसे तुम लोग यहाँ से इधर की साइड आते हो तुम लोग अगेन ये पतला सा रास्ता देखने को मिल जा रहा है। एंड एटलीस्ट अगर तुम लोग यहाँ से नहीं गिरते हो तो तुम लोग पहुँच जाओगे इस ट्री से बने हुए रास्ते पे, जो कि मैंने तो बहुत बड़ी जंप मार दी, इसलिए मैं तो सेफ़ हूँ। बट अगर तुम लोग कम स्पीड से आते हो तो बीच बीच में थोड़े बहुत गड्ढे वड्ढे भी हैं और भी कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे तुम लोग फंस सकते हो और उसी के साथ साथ ये जगह लैक करती है, वो तो मैंने पहले ही बताया। तो ये भी एंड मोमेंट पे तुम लोगों के लिए थोड़ा हार्ड हो सकता था, जो कि बस तुम लोग यहाँ पे फंसोगे ही, गिरोगे भी नहीं, फंस जाओगे लिटरली क्योंकि गिरने का तो कोई पॉइंट ही नहीं बनता, यहाँ से तो बस नीचे ज़मीन ही है। तो इसीलिए एंड में मैंने ये बनाया एंड काफ़ी आराम से मैंने इसे क्रॉस कर लिया। आराम तो नहीं था फ़िलहाल बट एनीवे तो तुम लोगों को ये मिशन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। एंड क्या मुझे इस मिशन को अपनी नेक्स्ट सिटी में ऐड करना चाहिए? एंड बाय the way मैं तो सोच रहा हूँ एक ऐसी सिटी बनाने का जिसके अंदर सिर्फ़ मिशन ही मिशन हो। लिटरली सारे के सारे मिशन से भरी हुई सिटी जिसके अंदर गेम प्ले तुम लोग कर सकते हो अलग अलग कार से एंड कैसी भी। तो अगर तुम लोगों को ये आइडिया अच्छा लगा तो मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताना। एंड इसी के साथ अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।